आज के डिजिटल वर्ल्ड के दुनिया में बिजली के बिना कुछ भी सोचा नहीं जा सकता। हमारे घर में, ऑफिस में और हम जो डिवाइस यूज़ करते हैं, इन सब के लिए बिजली चाहिए। तो बिजली को पहली बार किसने बनाया और कैसे उसको डिस्कवर किया? अब इसका जवाब दो लफ्ज़ों में देना मुश्किल है, क्योंकि इस बिजली के लिए बहुत सारे वैज्ञानिकों ने प्रयोग किए, जिसके अंदर electric fish, thunder, electric spark जैसे चीज़ है, जिसके बदले में आज हम इस खूबसूरत खोज का फ़ायदा उठा रहे हैं। बिजली ऊर्जा का एक रूप है, इसलिए इसे आविष्कार नहीं, एक खोज माना जाता है। बिजली की शुरुआत अठारहवीं सदी या उन्नीसवीं सदी नहीं, बल्कि इसका ताल्लुक कई साल पुराने हैं। 1930 में हुई आर्कियोलॉजिकल खोज में जो चीज़ निकल आई, उसे जानने के बाद आप हैरान हो जाएंगे। इस खोज के अंदर रोमन ज़माने का प्राचीन बैटरीज निकल आई थी। बागदाद में भी इसी तरह के बैटरीज निकल आई। इससे यह साफ जाहिर होता है कि बहुत पहले से ही बिजली का संकल्पना था। छह सौ बीसी में ग्रीक्स ने अंबर जो पेड़ से निकलता है, उसे जानवर के बालों के साथ रगड़ा तो आपस में आकर्षण पैदा हुआ। इसको स्टैटिक electricity कहते हैं। सत्रहवीं सदी में बहुत सारे प्रयोग किए गए, उन सब की जानकारी इस वीडियो में देना मुश्किल है। इन सारे प्रयोग के बाद कुछ खोजों को किया गया, जिसके अंदर इलेक्ट्रोस्टैटिक जनरेटर, पॉजिटिव और निगेटिव करेंट्स और कंडक्टर इंसुलेटर है। सत्रह सौ बहत्तर में Benjamin Franklin ने काइट एक्सपेरिमेंट किए, जो एक पतंग, चाबी और बिजली को इस्तेमाल करके किया गया था। इस प्रयोग में Benjamin Franklin ने बिजली गरजते वक्त एक पतंग को उड़ाया और उस पतंग के साथ एक चाबी को बांध दी। क्योंकि पतंग के साथ चाबी थी, इसलिए Benjamin Franklin को बिजली का एक जोर का झटका लगा। इस प्रयोग के बाद बिजली से आने वाले स्पार्क और बिजली दोनों को एक ही माना गया। साल 1800 में इटालियन फिजिसिस्ट एलेसांड्रो वोल्टा ने एक ज़बरदस्त खोज की। वो ये था कि रासायनिक प्रतिक्रिया से बिजली को बनाना था। वोल्टा ने एक इलेक्ट्रिक बैटरी पॉजिटिव और निगेटिव कनेक्टर्स को इस्तेमाल करके बनाया और इसे साइंटिस्ट के नाम से वोल्टा यूनिट रखा गया। 1831 में माइकल फैराडे ने एक कॉपर वायर और मैग्नेट को लेकर एक ऐसा प्रयोग बनाया जिसके बाद लगातार बिजली पैदा करना एक तरीका मिल गया। इस प्रयोग के लिए फैराडे ने एक कॉपर कॉयल के अंदर मैग्नेट को मूव किया तो electricity पैदा होना शुरू हो गया। अब ये प्रयोग के बाद बैटरीज पर निर्भर रहना नहीं पड़ता था। इस प्रयोग को इस्तेमाल करते हुए 1878 में अमेरिका के वैज्ञानिक थॉमस एडिसन और ब्रिटेन के वैज्ञानिक जोसेफ स्वान ने फिलामेंट लाइट बल्ब का आविष्कार अपने अपने देशों में किया था। आज भी बल्ब का आविष्कार थॉमस एडिसन को मानते हैं, जबकि स्वान ने भी इसका आविष्कार किया था।
एडिसन के कहने पर अब ये दो वैज्ञानिक स्वान और एडिसन ने मिलकर फिलामेंट लैम्प को बनाने वाली एक कंपनी को बनाया। अठारह में न्यूयॉर्क में पहली बार डायरेक्ट करंट का इस्तेमाल करके स्ट्रीट लैंप लगाया गया। सन 1900 में अमेरिका के ज़बरदस्त आविष्कारक निकोला टेस्ला थॉमस एडिसन के साथ काम किया और एसी मोटर्स और अल्टरनेटिंग करंट को बनाया। एडिसन ने जो डायरेक्ट करंट को बनाया, वो दूर के जगहों के लिए भेजना मुश्किल था। टेस्ला ने जो अल्टरनेटिंग करंट बनाया, उसे दूर के जगहों के लिए भेजना बहुत आसान था। टेस्ला के इस एसी मोटर्स टेक्निक को इंडस्ट्रियलिस्ट वेस्टिंग हाउस ने खरीद लिया और अपने ही नाम पर वेस्टिंग हाउस कंपनी को शुरू किया और अमेरिकन सोसाइटी को समझाया कि भविष्य में डीसी करंट के बदले में सिर्फ एसी करंट का इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद होगा। इसके बाद ऑल्टरनेटिंग करंट को ही उपयोग किया गया। आपको ये बता दो कि वेस्टिंग हाउस उस ज़माने में बहुत बड़ी कंपनी थी। तो इसी तरह electricity आज हम तक पहुंची है।